बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी जो कि है sobat, और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि ये ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको आप मिलजुल के खाते हो तो उसका फ्लेवर वैसे ही बढ़ जाता है। तो मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। मैंने एक कप ऑयल लिया है और उसमें थ्री मीडियम साइज़ अनियन जो है ना वो कट करके डाल दिए हैं, और उसके बाद मैंने इसमें बड़ी इलायची डाली है और ज़ीरा डाला है और सिनेमन स्टिक डाला है, और उसके बाद आ, मैंने इसमें डाला है जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिलीज़। इसको मैंने अच्छे तरीके से पीस लिया है, वो डाल के मिक्स कर दिया है। और भुनने के बाद मैंने इसमें एक दो घूंट आपने पानी के डाल देना है। इससे ये होगा कि जो आपके प्याज होते हैं वो बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं और बाद में जो है ना वो आपके सालन के ऊपर तैरते हुए नज़र नहीं आते। तो अच्छे तरीके से इसको भून लिया है। अब मैंने इसमें टमाटर जो है ना वो तीन टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के, और उसे कट करके इसमें डाल दिया है। इसको भी अच्छा सा मिक्स कर देते हैं, अच्छी सी बुनाई करेंगे यहाँ पे इसकी। और लो जी चली गई इसमें हमारी ग्रीन चिली। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर भी अच्छे तरीके से गल चुके हैं और अब मैंने इसमें नमक डाल दिया है और साथ ही साथ काली मिर्च हाफ टी स्पून के करीब मैंने, हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें हल्दी डाली है और black pepper, red chilli powder डाल रही हूँ। रेड चिली पाउडर जो है ना वो थोड़ी सी ज़्यादा डलती है, मैंने टू टेबल स्पून के करीब डाली है। आ, वो इसलिए क्योंकि इसमें आप शोरबा बनाते हो तो उसमें फिर जो है ना अगर आप कम मसाला डालोगे तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने रेड चिली पाउडर ज़रा ज़्यादा डाली है। और इसको भी अच्छा सा भूनना है। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है ना वो आपकी बुनाई होगी, जितनी अच्छी बुनाई होगी उतना ही अच्छा होगा। तो अब मैंने देसी जो मुर्गी होती है उसको मैंने इसमें डाल दिया है और अब इसके साथ हम इसको अगेन भूनेंगे। और भुनने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है हाफ कप के करीब दही फेंट के डाला है और अब इसकी भी अच्छी सी बुनाई करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे तरीके से भुन चुका है और हमारे जो चिकन है इसने घी छोड़ दिया है। और ये मसाला आप देख सकते हैं कितना अच्छा, कितना मज़े का लग रहा है और टमाटर प्याज वगैरह का बिल्कुल पता नहीं चल रहा, सब कुछ अच्छे तरीके से गल चुका है। अच्छा जी, अब पानी डालना है। शोरबा इसमें ज़्यादा ही डलता है तो मैंने इसमें तकरीबन चार कप, बड़े कप जो हैं वो पानी डाला है और अब मैं इसको प्रेशर दूंगी।
तब तक मैंने रोटियां जो है ना वो इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिए हैं और ये आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन अच्छे तरीके से गल चुका है। और इसके ऊपर जो है ना वो मैंने रोटियों के ऊपर शोरबा, चिकन और साथ में आ, मैंने लहसुन का अचार रख दिया है, लेमन, और आप इसको गार्निश कर सकते हैं। और इसके बाद जो है ना इसे मज़े मज़े से खाइए, इंजॉय कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफ़िज़।